Hello friends, very good morning to all of you and welcome दोस्तों बिहार बियर नामंकन को लेकर कौंसलिंग परकिरिया अभी जारी है जहां पर पहला चरण कौंसलिंग परकिरिया हुई है और दूसरी चरण में बहुत सारे एस्टूरियन का कौंसलिंग परकिरिया डोकुमेंट वेरिफिकिशन होनी है इसके बाद 28 नमंबर को जारी होगी चात्रों की सूची अब ये 28 नमंबर को कौंसी सूची जारी होगी वीडियो को पूरा देखेगा अगर आप कौंसलिंग परकिरिया में भाग लिये हैं या फिर आगे भाग लेने वाले हैं तो वीडियो को लाक्स तक जरूर दखिए साथे साथ दूसरी मेधा सूची कवाएगी इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दू कि जिन चातरों का कोलेज एलोटमेंट लेटर जारी हुआ उनका डोकॉमेंट वेरिफिकेशन 11, 12 और 10 नमंबर को हुआ था तो उनमें से बहुत सारे ऐसे चातर हैं जिसका डोकॉमेंट वेरिफिकेशन 25 नमंबर तक पुरा किया जाना है इसके बाद 28 को जारी होगा चातरों की फैनल सुची जो एडिमिटेड चातर होगी उसकी फैनल सुची 28 नमंबर को कोलेजों के द्वारा जारी कर दी जाएगी तब आप जो है उस कोलेज में पहुँचकर नामंकन लेंगे अभी आपके पास डोकॉमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद एक सिलिप मिला होगा उस सिलिप को ले करके आप उस कोलेज को पहुचेंगे और आपका उस लिस्ट में नाम रहेगा जो कोलेजों के द्वारा जारी किया जाएगा उसके बाद आपका नामंकन परकिरिया पूरा होगा तब जो है फाइनल रूप से आप सभी को अपने वेबसाइट से उफिसल वेबसाइट से यूजर आइडी और पासवर्ट डाल करके एक एडमिशन सिलिप बटन आप सभी का सकिरिय होगा उसको next करके आप सभी को एक receiving में मिल जाएगा वहाँ पर तो आगे परकिरिया हम आपको बताएंगे आगे उसको download करके print कर लेना है उसका मतलब यह हुआ कि आपके पास एक परमान पत्र मिल गया कि आपका नामंकन की परकिरिया पूरा हो चुका है इसके बाद दूसरी मेधा सुची एक दिसंबर को जारे की जाएगी विस्विद्याले की दौरा इसके बाद आप सभी का counseling दूसरी counseling के लिए जो payment करना होगा एक से लेकर के 4 दिसंबर तक जो कि आगे के परकिरिया हम आप सभी को बताते रहेंगे तो आज के लिए बस इतना ही एक दिसंबर तक इंदिजार कीजी जिसका भी अभी तक कोई college allowed नहीं हुआ है इसके बाद last में export admission भी होगा तो third list भी आएगी उसके बाद export admission होगा तो आगे हम आप सभी को update करते रहेंगे तो 28 को जो सूची जारी होगी final सूची तो इसमें आप सभी को देखना होगा कि आपका इसमें नाम आया है या नहीं वैसे जिनका document verification होगया confirm उसका नाम आएगा और आप उस college में पहुँच कर admission confirm करवाएंगे तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद